पूर्व सांसद राजेश मिश्रा बोले, यूपी को चाहिए लड़ने वाली कांग्रेस। राजेश मिश्रा ने कहा, BJP की वजह से धर्म का केंद्र। रायपुर में कैंची से वार कर बीबीए के स्टूडेंट की हत्या कर दी गई। बिलासपुर में गैंगरेप पीड़िता के पिता को झूठा केस में फंसाया गया। परिजनों और मोहल्ले वालों ने थाने में मचाया हंगामा। महासमुंद में एक आश्रम में नाबालिग से प्रताड़ना, अवैध रूप से संचालित आश्रम का गुरु गिरफ्तार। बस्तर आएंगे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, 2 महीने में दूसरा दौरा, सीआरपीएफ के कार्यक्रम में होंगे शामिल। नमस्कार, आप देख रहे हैं prime TV और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त हो चुका है Chattisgarh की खबरों का, रुख करते हैं खबर की ओर। सूरजपुर में एसईसीएल से ग्रामीणों की नौकरी मुआवजा की मांग पर सहमति बनाने के लिए एसडीएम कार्यालय में बैठक का आयोजन हुआ, जिसमें ग्रामीणों ने अपनी नौकरी और मुआवजे की मांग को लेकर एसईसीएल प्रबंधन और अनुविभागीय अधिकारी से बातचीत की, जहां एसईसीएल के अधिकारियों ने अनुविभागीय अधिकारी को आश्वासन कराते हुए नौकरी के दस्तावेज की जाँच करने और त्रुटि सुधार करने की बात कही है।
आज एसडीएम ऑफिस में रेवेन्यू ऑफिसर्स आए हुए थे, एसईसीएल्स के अधिकारी थे और गांव वाले थे, जिसमें 4 ग्राम पंचायत के लोग थे। सभी ने अपनी बातें ऑफिसर्स के सामने रखी और एसईसीएल के ऑफिसर ने अपनी बातें रखी कि इस प्रकार जो भी समस्याएं थी उनका जल्दी निराकरण किया जाएगा। ये एसईसीएल के अधिकारी और रेवेन्यू ऑफिसर्स के द्वारा उनका आश्वासन दिया गया।
सूरजपुर के भटगांव थाना क्षेत्र में कुछ बदमाशों ने भाजयुमो के मंडल अध्यक्ष और उसके साथियों को जान से मारने की धमकी देकर उन पर हमला कर दिया, जिसके बाद मंडल अध्यक्ष ने थाने में मामले की रिपोर्ट दर्ज कराई। वहीं मामले को गंभीरता से लेते हुए पुलिस महानिरीक्षक ने पुलिस अधिकारियों को आरोपियों को जल्द से गिरफ्तार करने के निर्देश दिए। इस बीच मुखबिर की सूचना पर 3 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है।
आरोपी संजय अग्रवाल एक आदतन अपराधी है, जो मारपीट, बलवा, धोखाधड़ी, कूट रचना इसके के तहत 19 मामले कोरिया जिले में पंजीबद्ध हैं, जिन पर इसकी गिरफ्तारी भी हुई और आगे की कार्रवाई चल रही है। इसके अतिरिक्त सूरजपुर जिले में ही थाना चंदौरा में इसके खिलाफ 379, 407, 408, 120 बी के तहत भी अपराध पंजीबद्ध किया गया है, जिसमें भी कार्रवाई की जा रही है। इसके अतिरिक्त जो चंदन उर्फ चंद्र प्रकाश शर्मा है, उसके खिलाफ भी मारपीट, बलवा, हत्या का प्रयास जैसे 15 आपराधिक अलग अलग मामलों में आपराधिक प्रकरण दर्ज हैं।
सरायपाली में पुलिस टीम ने बड़ी सफलता हासिल की है। पुलिस ने शादी का लालच देकर शारीरिक संबंध बनाने और पीड़िता के गर्भवती हो जाने पर शादी से इनकार कर फरार चल रहे आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। बता दें कि पीड़िता ने आरोपी के खिलाफ सरायपाली थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई थी। आरोपी ने शादी करूंगा कहकर जबरन शारीरिक संबंध बनाए, जिससे पीड़िता गर्भवती हो गई थी। फिलहाल आरोपी ने पुलिस से पूछताछ में अपना अपराध कबूल कर लिया है, जिस पर आरोपी को गिरफ्तार कर रिमांड पर जेल भेज दिया गया।
एक बूटापारा की एक युवती है जिसको दामोदरा का एक युवक है मनीष चौहान, शादी का प्रलोभन देकर उसके साथ दैहिक शोषण किया। पीड़िता ने कोतवाली महासमुंद में एफआईआर कराई, जो सरायपाली में नंबरी अपराध पंजीबद्ध किया गया। आज आरोपी मनीष चौहान को दामोदरा से गिरफ्तार किया गया है। इसमें धारा 376 और पॉक्सो एक्ट के तहत उसको रिमांड पे माननीय न्यायालय भेजा गया।
सूरजपुर में एसईसीएल विश्रामपुर क्षेत्र के रेहर गायत्री परियोजना में नौकरी, मुआवजा और मूलभूत सुविधा की मांग को लेकर ग्रामीणों ने धरना प्रदर्शन किया। ग्रामीणों द्वारा खदान के गेट पर ताला लगाकर कोल परिवहन और उत्पादन को पूरी तरह से ठप कर दिया गया। ग्रामीणों का कहना था कि जब तक हमारी मांग पूरा नहीं किया जाएगा तब तक कोल परिवहन व उत्पादन पूरी तरीके से बाधित रहेगा। खबर महासमुंद से है, जहां नेशनल हाईवे 53 पिथौरा में एक बड़ा हादसा हुआ है। बता दें कि ट्रैक्टर शोरूम के सामने हार्वेस्टर मशीन और ट्रक में जोरदार भिड़ंत हो गई। हार्वेस्टर चालक की मौके पर ही मौत हो गई। मृतक सुरेंद्र पाल मध्य प्रदेश का रहने वाला बताया जा रहा है। सरायपाली में पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर कार्रवाई करते हुए कबाड़ का कारोबार करने वाले दो व्यक्तियों को लाखों के चोरी के कबाड़ के सामान के साथ गिरफ्तार कर लिया है। दरअसल थाना प्रभारी को मुखबिर से सूचना मिली कि जयस्तंभ चौक स्थित कबाड़ी दुकान में चोरी कबाड़ लोहा टीना भारी मात्रा में खरीद कर रखे हैं, जिस पर कार्रवाई करते हुए पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तार कर थाने में उचित धाराओं में मुकदमा दर्ज कर लिया है।
जी, ये कल जरिए मुखबिर सूचना मिला कि बाजारपारा में एक कबाड़ी जिसका नाम अब्दुल हबीब, जावेद अख्तर, दोनों बाप बेटे हैं, बाजारपारा में कबाड़ी का दुकान खोले हैं। मुखबिर के सूचना पर उनके दुकान में जाकर रेड कार्रवाई की है, जिसके पास से करीब 16 क्विंटल कबाड़ कीमती करीब 80,000 रुपये को जब्त कर थाना लाया है।
क्या सर वो चोरी का माल था पूरा?
हाँ, ये अपन चोरी के संदेह पर जब्त किए हैं, आगे की कार्रवाई में पता चल जाएगा चोरी का है या क्या है।
नारायणपुर में पुलिस अधीक्षक के मार्गदर्शन में डीआरजी टीम नक्सल विरोधी अभियान के लिए रवाना हुई थी, जहां टीम ने सर्चिंग गश्त के दौरान 3 संदिग्धों को संदिग्ध गतिविधियों के आधार पर पकड़ लिया। वहीं संदिग्धों से पूछताछ पर तीनों ने बताया कि तीनों पूर्वी बस्तर डिवीजन अंतर्गत अमदई एरिया कमेटी के सदस्य हैं और नक्सल गतिविधियों में शामिल रहे हैं, जिसके बाद तीनों माओवादियों को गिरफ्तार कर न्यायिक रिमांड पर विशेष न्यायालय पेश किया जा रहा है।
तीन लोग शिवाजी निवासी तोयमेटा और जैलू राम कश्यप निवासी मुसनार और सिलधर नेताम निवासी कवानार, इन्होंने अपना नाम बताया और पूछताछ करने पर हमें ये पता चला कि ये पूर्व में 3 नक्सली घटनाओं में शामिल रहे हैं, जिसमें से प्रमुख घटनाएं जैसे कि सितंबर 2021 में छोटे डोंगर मनुनार के पास आगजनी की घटना कर मुंशी की हत्या करना तथा मार्च 2022 में कड़ेमेटा के पास पल्ली बारसू रोड पे बड़े बुर्गुम पे आईडी लगाना। उसी प्रकार इन्होंने दिसंबर 2022 में कड़ेमेटा के पास पल्ली बारसू रोड में एक दूसरा आईडी भी लगाया था। इन तीनों अपराध को इन्होंने पूछताछ के दौरान स्वीकार किया।
जांजगीर चांपा थाना क्षेत्र में 2019 में हुई हत्या के मामले में फरार चल रहे 3 आरोपियों में से 2 को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। बता दें कि आरोपियों ने अपनी मां के साथ मिलकर अपने सौतेले पिता की हत्या की थी और बोरा में भरकर फेंक दिया था। इस मामले में पुलिस ने महिला को अपने पति की हत्या के मामले में गिरफ्तार कर लिया था। वहीं हत्या में शामिल बेटा और बेटी फरार थे, जिन्हें पुलिस ने मुंगेर बिहार से गिरफ्तार किया है।
घटना थाना चांपा क्षेत्र का है, वर्ष 2019 का। इसमें प्रार्थी अरविंद कुमार वर्मा निवासी विजयनगर जिला मुंगेर बिहार के द्वारा थाना चांपा में आकर रिपोर्ट दर्ज कराया गया कि दिनांक 11/12/2019 और 12/12/2019 के दरमियानी रात इसका भाई मृतक धर्मवीर है, उसकी पत्नी सोमो देवी के पुत्र छोटू कुमार के द्वारा पारिवारिक विवाद के चलते उसकी हत्या कर दी गई और बाद में उस मृतक की पत्नी सोमो देवी और उसके पुत्र छोटू कुमार, संदीप कुमार और उसकी पुत्री के द्वारा एक राय होकर षड्यंत्र पूर्वक जूट के बोरे में भरकर निधि भवन के पीछे तालाब में फेंक दिए।
अकलतरा में एमवीके स्टील एवं पावर प्राइवेट लिमिटेड की मिनी स्टील प्लांट को लेकर पर्यावरण अफसरों के सामने हुई जन सुनवाई में प्लांट के समर्थन से ज्यादा ग्रामीणों ने अपना विरोध दर्ज कराया। लोगों ने जिला प्रशासन पर ग्रामीण की बात न सुनने का आरोप लगाते हुए जमकर नारेबाजी की। इस दौरान स्टील प्लांट के समर्थकों ने समर्थन पत्र और विरोधकर्ताओं ने भी लिखित विरोध पत्र अफसरों को सौंपा है।
MVK बायो एक पावर प्लांट के एक्सपेंशन के लिए जो है आज की जन सुनवाई अकलतरा में रखी गई थी। इसमें कि लगभग 250 से 300 लोगों ने अपने विचार रखे और मैक्सिमम लोगों ने कंपनी खोलने के लिए, प्लांट खोलने के लिए अपनी सहमति दी है।
वाले मरता वाले क्या करोगे, मेरा कुछ नहीं उखाड़ सकते, मैं तो पैसे के दम पर सब कुछ चीज़ कर लूंगा। ऐसा कर अब दिखा भी वो बात कि यहाँ प्लांट में अधिकारियों द्वारा बगैर सुनवाई के, बगैर गांव में सूचना दिए आज जन सुनवाई कर दिएगा। नियमों का उल्लंघन करते हुए किया गया है, जो हम लोग गांव वाले दुखी हैं और आने वाले समय में किसी प्रकार को वहाँ प्लांट नहीं लगना चाहिए, ये मैं कहना चाहता हूँ।
हम ये चाहते हैं कि वहाँ पर जो अमरताल के जो गरीब हैं, जो मजदूर हैं, उनको उनका हक मिले, उनको रोजगार मिले और जन सुनवाई तो होना ही चाहिए फिर से गांव में अपना। और जो गरीब है ना, जो वास्तविक वो गरीब है, उसको भी सुविधा मिलना चाहिए। और जिस दिन उस गरीब को उपेक्षित होगा, उसको रोजगार नहीं मिलेगी, तो हम सड़क की लड़ाई लड़ेंगे, जिसकी जवाबदारी शासन, प्रशासन और मैनेजमेंट की होगी।
जांजगीर जिला सत्र न्यायाधीश ने राजस्व निरीक्षक के 7,000 रुपए घूस लेने के मामले में एंटी करप्शन विभाग की कार्रवाई पर सुनवाई की। कोर्ट ने फैसला सुनते हुए राजस्व निरीक्षक शिव ठाकुर को 4 साल की कैद और 10,000 रुपए का आर्थिक दंड लगाया है। लोक अभियोजक राजेश पांडे ने बताया कि मामला 2019 का है। जांजगीर चांपा जिला के खरौद में रेवेन्यू इंस्पेक्टर द्वारा किसान कोमल पांडे की जमीन का सीमांकन करने के एवज में रेवेन्यू इंस्पेक्टर शिव ठाकुर ने 10,000 रुपए की मांग की थी।
2019 का मामला था। खरौद के राजस्व निरीक्षक शिव ठाकुर को के द्वारा प्रार्थी कोमल पांडे के भूमि के सीमांकन हेतु घूस की मांग किया गया था और 10,000 रुपये की मांग पर 3,000 रुपये उसने दिया था। 7,000 रुपये की मांग की शिकायत किया था। एंटी करप्शन ब्यूरो बिलासपुर की टीम के द्वारा लालू स्वीट्स जांजगीर में उसको 7,000 रुपये लेते हुए रंगे हाथ पकड़ा था, जिस पर एंटी करप्शन ब्यूरो के द्वारा माननीय सुरेश कुमार जुन साहब के न्यायालय में प्रकरण प्रस्तुत किए थे, और जहां से माननीय सुरेश कुमार जुन साहब के द्वारा आरोपी को 4 वर्ष की सज़ा एवं 10,000 रुपये के अर्थदंड से दंडित किया है।
Chattisgarh के स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव का सैकड़ों की संख्या में सफाई कर्मचारी कल्याण संघ के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं ने बंगले का घेराव किया है। इनकी मांग है कि अंशकालीन स्कूल सफाई कर्मचारियों को मौजूदा सरकार ने पूर्णकालीन करने के लिए अपनी घोषणा पत्र में कहा था कि, लेकिन 4 साल बीत जाने के बाद भी इनकी मांगों पर कोई विचार नहीं किया जा सका। प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव ने वीडियो कॉलिंग के जरिए अंशकालीन स्कूल कर्मचारियों से बातचीत की और उनको अवगत कराया कि मैंने आपकी मांगों को मुख्यमंत्री के सामने रख दिया है।
सक्ती के जयजयपुर विकासखंड में पूर्व माध्यमिक स्कूल धमनी के प्रधानाध्यापक और इस संकुल समन्वयक दोनों के पद पर पदस्थ है, जो कि नियम विरुद्ध है। बता दें कि जगजीवन जागंडे सतनामी अधिकारी कर्मचारी संघ के ब्लॉक अध्यक्ष और क्रांतिकारी शिक्षक संघ Chattisgarh के जिला अध्यक्ष हैं। इसके अलावा विभिन्न संगठनों से जुड़े हुए हैं और आए दिन इन संगठनों के कार्यक्रमों में भाग लेने के लिए स्कूल से नदारत रहते हैं। उक्त शिक्षक कभी भी समय पर शाला नहीं पहुंचते हैं। आज के लिए Chattisgarh की खबरों में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.